हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है what rate gives 280 as a interest on a sum of 56,000 in two year. भाई हमें कह रहा है कितना ये what rate gives 280 rupees हमें इंटरेस्ट पड़ा ऑन द सम ऑफ कितने सम पे 56,000 इन टू ईयर में, तो कौन सा रेट होगा, हमें रेट निकालना है, किस रेट पे हमें 56,000 पे टू एट्टी रुपीज़ क्या पड़ा होगा, इंटरेस्ट पड़ा होगा दो साल में। इट मीन्स क्या हो गया, हमारा प्रिंसिपल तो दे रखा हमें कितना दे रखा, 56,000 दे रखा भाई, हमें इंटरेस्ट दे रखा, आई दे रखा, कितना दे रखा, टू एट्टी रुपीज़ हमने दिया दो साल में, और टाइम कितना दे रखा, दो साल में, लेकिन हमें रेट नहीं दे रखा किस रेट पे हमें लगा होगा, तो यही हमें निकालना है। तो हमें सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है हमारा, एस आई इक्वल टू क्या होता है, P into R into T upon क्या होता, हंड्रेड होता। भाई एस आई हमें दे रखा, कितना दे रखा, टू एट्टी, भाई हमने दो साल में कितना इंटरेस्ट दिया, टू एट्टी रुपीज़ दिया। प्रिंसिपल हमें कितना दे रखा, 56,000 पे दिया हमने, ओके। आर हमें दे नहीं रखा रेट, टाइम हमें दे रखा दो साल में दिया भाई हमने, अपॉन हंड्रेड। भाई इससे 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 ये कट गया, ओके। अब ये कट गया, अब ये नीचे आ जाएगा, देखो टू एट्टी इंटू आर का, तो इंटू में देखो क्या आ जाएगा, फिफ फिफ ये और ये टू नीचे, क्योंकि आर इक्वल टू ये नीचे आ जाता है डिवाइड में। अब देखो जीरो से जीरो कट गया, ट्वेंटी एट वन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट टू जा फिफ्टी सिक्स होता है, ओके। तो हमारा देखो वन और टू टू जा कितना होता है, फोर होता है, तो आर हमारा कितना आया, वन अपॉन फोर आया, ठीक है, कितना आया, one upon four. It means क्या, मुझे फोर से डिवाइड करना भाई, फोर को वन को डिवाइड करना, यहाँ पॉइंट लगाएंगे यहाँ जीरो बढ़ जाएगा, फोर टू जा एट, टेन में से एट गया टू, पॉइंट लगा हुआ एक जीरो बढ़ जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, पूरा पूरा जा रहा। इट मीन मुझे कितना परसेंट आर रेट कितना पड़ा मुझे, point twenty five percent rate लगा, ठीक है। तब जाके हमारा 56,000 पे टू एटी क्या हुआ, इंटरेस्ट हुआ, ओके।